गाइस अगर हम बात करें एप्पल के प्रोडक्ट की, जिसमें कि हमें देखने को मिल जाते हैं आईफोन, मैकबुक, आईपैड, उसी के साथ और भी कई डिवाइसेस हैं जो कि आई मैक वगैरह जो है हमें देखने को मिल जाते हैं। और नो डाउट यार कि इनकी जो स्पीड और परफॉर्मेंस होती है हमें बहुत ही नेक्स्ट लेवल की देखने को मिल जाती है। जिसमें अगर हम सबसे बेसिक की बात कर ले, जिसमें कि हमें आईफोन देखने को मिलता है सबसे ज़्यादा, उसके अंदर जो हमें चिपसेट देखने को मिलता है एप्पल का A fifteen, A twelve, A thirteen bionic chip जो होता है, उसी की स्पीड की अगर हम बात करें और परफॉर्मेंस की, तो हमें एकदम नेक्स्ट लेवल का देखने को मिल जाता है। मीन्स की बहुत ही अच्छी खासी और स्मूथनेस के साथ उसके अंदर में परफॉर्मेंस जो देखने को मिल जाती है। बट अगर हम बात करें स्पेशली इनके मैकबुक की, जिसमें कि हमें MacBook Air और मैकबुक प्रो देखने को मिल जाते हैं, जिसके अंदर हमें पहले इंटेल के प्रोसेसर देखने को मिलते थे और नो डाउट कि उस टाइम भी इनकी परफॉर्मेंस जो बहुत अच्छी थी। बट जब से इन्होंने अपना खुद का प्रोसेसर निकाला है जो कि हमें एम वन का चिप देखने को मिल जाता है, उसके बाद तो जो इनकी परफॉर्मेंस और जो स्पीड एकदम यार नेक्स्ट लेवल की हो गई, उसका टक्कर अभी तक कोई ले ही नहीं पाया जितनी स्पीड इनके उसमें मिल जाती है। फिर अगर हम बात कर ले प्रोडक्टिविटी वाले वर्क के अंदर या फिर वीडियो रेंडरिंग, फोटो एडिटिंग वगैरह जो है, इनके रेंडरिंग में आपको एक्सपोर्ट वगैरह का जो टाइमिंग है बहुत ही अच्छा देखने को मिल जाता है और एकदम नेक्स्ट लेवल की स्पीड देखने को मिल जाती है। ये बात करूं मैं इनके एम वन चिप की, जो कि हमें ये स्पीड देखने को मिल जाती है। बट अभी कुछ टाइम पहले ही इन्होंने अपना M one Max, M one Max Pro launch किया है और अभी उससे थोड़ा टाइम ही पहले इन्होंने लॉन्च किया है जो कि है मैक स्टूडियो। उसके अंदर हमें देखने को मिल जाता है एम वन मैक्स अल्ट्रा, जो कि लिटरली भाई बहुत ही ज़्यादा फास्ट है। और अब जो है एक ऐसी लीक सामने निकल के आ रही है जिसमें कि एक वेबसाइट पे ये जो हमें आर्टिकल देखने को मिला है, उसके अकॉर्डिंग अगर मैं आपको बताऊं तो उसमें ब्लूमबर्ग जो है, जो कि एप्पल के सबसे बड़े टिप्स्टर और लीकर्स हैं जो कि बताते हैं, तो उनकी जो बातें होती है वो ज़्यादातर सच ही होती है। मीन्स कि बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं कि वो बात सच्ची होती है। तो उन्होंने ऐसा बताया कि जो एप्पल कंपनी है अपने नेक्स्ट चिपसेट पे काम कर रही है, मींस कि उन्होंने काम तो कर लिया, उसकी टेस्टिंग कर रहे हैं, जो कि हमें M2 processor देखने को मिल सकता है, इस नाम का चिपसेट देखने को मिल सकता है। जैसे कि एम वन था, उसी के बाद अब ये उसका नेक्स्ट जनरेशन वाला एम टू प्रोसेसर देखने को मिल सकता है, जो कि ये नाइन डिवाइस हैं जो कि इस पर टेस्टिंग कर रहे हैं, जिसमें कि अगर हम बात कर लें इनके मैकबुक की, MacBook Air, MacBook Pro, iMac, Mac Studio और भी शायद आईपैड वगैरह के अंदर। और अभी कुछ ऐसी भी लीक सामने निकल के आई थी जिसमें बताया जा रहा था कि जो आने वाले आगे के आईफोन होंगे उसके अंदर हो सकता है हमें एप्पल का एम वन प्रोसेसर देखने को मिल सकता है। तो यार अभी तो बायोनिक चिप ने ही इतना बवाल मचा रखा है, इतनी स्पीड दे रखी है, अगर सोचो इसके अंदर हमें एम वन का जो प्रोसेसर है वो देखने को मिल जाएगा फिर तो बात ही अलग हो जाएगी। बट स्पेशली अगर हम बात करें इनके MacBook Pro, MacBook Air और जो इनके आई मैक वगैरह हैं इन सब की, तो इसके अंदर हमें एम टू का प्रोसेसर बहुत ही जल्दी देखने को मिल सकता है, क्योंकि एप्पल कंपनी ने फाइनली इस पर टेस्टिंग करना स्टार्ट कर दिया है। और अगर हम माने रिपोर्ट्स की तो ये जो है हमें बहुत ही जल्दी देखने को मिल सकता है। अब हो सकता है कि इसी ईयर के एंड तक हमें देखने को मिल जाए, या फिर हो सकता है कि हमें नेक्स्ट ईयर टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री के अंदर देखने को मिल सकता है एप्पल के न्यू लाइनअप के, जिसके अंदर हमें एक टोटली रीडिजाइन जो है MacBook Air, MacBook Pro वगैरह देखने को मिल सकते हैं। और उसी के साथ आपको इसके अंदर M2 chipset देखने को मिल जाएगी, जो कि लिटरली बहुत ज़्यादा पावरफुल होगी, क्योंकि M2 ही इतना ज़्यादा पावरफुल था तो सोचो M2 जो होगा वो कितना पावरफुल होगा। M1 के मुकाबले जो है M2 बहुत ज़्यादा पावरफुल होने वाला है, जिसके अंदर आपको एक अच्छा खासा प्रोसेसर और उसी के साथ साथ आपको एक अच्छी खासी परफॉर्मेंस देखने को मिल जाएगी। बट अब ये कोई फाइनल नहीं है, मैं आपको लीक्स के मुताबिक बता रहा हूँ जो भी रिपोर्ट मैंने देखी है। अब देखते ये कि जो एप्पल कंपनी वो अपना कब M2 प्रोसेसर लेके आती है और क्या ये हमें सभी चीज़ों के अंदर देखने को मिल सकता है या फिर नहीं। आप लोगों को जो भी लगता है मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। तो बस फिलहाल वीडियो में इतना ही। आशा करता हूँ मेरी तरफ से दी जानकारी आप लोगों को पसंद आएगी। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें और अगर आप इस चैनल पर नए हो तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना ऐसी और अमेजिंग टेक वीडियो के लिए। अगर आपका कोई सवाल, आपका कोई सुझाव तो मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना और मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो करना जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए thank you and good bye.